हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का आपके यूट्यूब चैनल पे एक बार फिर से स्वागत है। और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं आईबी के तरफ से यहाँ पर सिक्योरिटी असिस्टेंट और एग्जीक्यूटिव और मल्टीटास्किंग स्टाफ यानी कि एमटीएस का एक जनरल वैकेंसी यहाँ पे निकल चुका है। तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे इसके फुल नोटिफिकेशंस के बारे में और साथ में ये भी बात करेंगे कौन लोग इसे अप्लाई करेंगे, उनकी एज लिमिट क्या होना चाहिए, क्वालिफिकेशंस क्या होना चाहिए, सैलरी क्या होगी, एग्जामिनेशंस प्रोसेस या सिलेक्शंस प्रोसेस और सिलेबस क्या हो सकते हैं, इन सभी चीज़ के बारे में आज इस वीडियो में जानकारी लेने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना कोई देरी के। जैसा कि आपके सामने ये पीडीएफ देखने को मिल रहा होगा, जहां पे साफ मेंशन किया गया है कि आईबी जो है ये ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म निकालेगी जो आपका मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर के अंदर में आता है। अब यहाँ पे तीन पोस्ट है, जैसा कि आपको पता चल चुका है, सिक्योरिटी असिस्टेंट, एग्जीक्यूटिव और एमटीएस का। जिसके अंदर हम बात करते हैं तो टोटल यहाँ पर अच्छे खासी वैकेंसी निकाली जा चुकी है, जो कि हर एक यहाँ पर जो भी आईबी का जो क्वार्टर है वहाँ के आप देखने को मिलेगा और ये भारत के अलग-अलग जगह पे आपको देखने को मिलेगा। तो टोटल यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे सैंतीस जगह पे ये वैकेंसी निकलने वाली है। तो टोटल यहाँ पर अगर देखेंगे तो पंद्रह सौ इक्कीस सीट टोटल यहाँ पर दिया गया है, जहाँ पे आपका सिक्योरिटी असिस्टेंट के लिए है। और अगर मल्टीटास्किंग स्टाफ जनरल की बात करते हैं तो टोटल यहाँ पे एक डेढ़ सौ सीट है। तो टोटल मिला के देखा, देखा जाए तो लगभग ये सोलह सौ इक्कीस सीट या सोलह सौ सत्तर के आसपास में सीट वैकेंसी दिखने को मिल रही है। अब ये भारत के हर एक जगह पे देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्या इसमें एलिजिबिलिटी कहा गया है। जैसे अगर मैं बात करूँ तो अगरतला का, तो यहाँ पे देख पा रहे हैं दोनों पोस्ट अवेलेबल हैं, जहाँ पर लोकल लैंग्वेज आपको आना ज़रूरी है ताकि बातचीत करने के लिए। जैसे बांग्ला अगरतला में है तो आपको बांग्ला, काबरू, कोकबुरुक और मेती या लुसाई, इसमें से कोई भी अगर लैंग्वेज आपको आता है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं अगरतला के लिए। जहाँ पर देख पा रहे हैं general category, OBC non creamy layer, SC, ST और ईडब्ल्यूएस का सीट यहाँ पर टोटल मिला के चौदह सीट दिखाया गया है। तो यहाँ पे कैटेगरी वाइज जो है आपका सीट यहाँ देखने को मिल रहा होगा और साथ में कितना टोटल सीट उस जगह पे है वो भी आपको देखने को मिल रहा होगा। जैसे अगर अहमदाबाद के लिए अप्लाई करेंगे तो इसमें आपको गुजराती आना ज़रूरी है, अमृतसर है तो वहाँ पंजाबी आना ज़रूरी है। एजावल की बात करते हैं तो लाई, मारा, पंग, ब्रू और बर्मीज़, ये सभी आपको लैंग्वेज आना ज़रूरी है। तो यहाँ पे लैंग्वेज प्लस सीट आपको यहाँ देखने को मिल रहा होगा। अब चलिए हम बात कर लेते हैं यहाँ पर कि कौन-कौन इस फॉर्म को अप्लाई करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे बताया गया है पोस्ट के डिस्क्रिप्शन के बारे में कि पोस्ट क्या होगा। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं सिक्योरिटी असिस्टेंट और एमटीएस के लिए। अगर मैं बात करता हूँ सिक्योरिटी असिस्टेंट के लिए तो ये ग्रुप सी का वैकेंसी है दोनों, जो कि नॉन गजेटेड पोस्ट है।
जहाँ पे लेवल थ्री का पेमेंट आएगा और एमटीएस में आपको लेवल वन का पेमेंट आएगा। अगर हम जनरल सिक्योरिटी की बात करते हैं तो लेवल थ्री में आपको इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये से लेकर उनहत्तर हज़ार एक सौ रुपया तक आपको इसमें मिलेगा। साथ में जो भी अलाउंस जो सेंट्रल गवर्नमेंट देती है उसको जोड़ेंगे तो लगभग आपका पच्चीस से छब्बीस हज़ार से प्लस आपका सैलरी अकाउंट में आ जाएगा। उसी प्रकार से लेवल वन की जब बात कर रहे हैं एमटीएस में अठारह हज़ार से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये आपका सैलरी बनेगा। बाकी इसमें कुछ अलाउंस जो होंगे वो भी आपको देखने को मिलेगा। अगर आप स्पेशल सिक्योरिटी अलाउंस अगर देखते हैं तो 20 परसेंट आपको बेसिक पे का मिलेगा, जो भी आपका बेसिक पे होगा उसका 20 परसेंट आपको देखने को मिलेगा। जो आप यहाँ देख पा रहे हैं इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर उनहत्तर हज़ार एक सौ, ये सभी आपका बेसिक पे है और इसी का बीस परसेंट आपको एक्स्ट्रा अलाउंस के ऊपर मिलता है। वहीं पर अगर देखते हैं कैश कंपनसेशन के तौर पर जब ड्यूटी आपको हॉलीडे के दौरान भी अगर आपने काम किया तो तीस डेज का यहाँ पे आपको देखने को यहाँ पे कुछ कैश कंपनसेशन दिया जाएगा। यानी जिस दिन आप जिस दिन मान का त्यौहार है अगर उस दिन भी ड्यूटी कर रहे हैं तो आपको उसमें कुछ इसका कंपनसेशन दिया जाएगा, मतलब पैसा आपको इसमें मिलेगा, जो कि पाँच सौ छः सौ जो भी उसका होगा वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। इसी प्रकार से क्वालिफिकेशन की बात करते हैं तो मैट्रिकुलेशन होना ज़रूरी है, साथ में आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट होना चाहिए, जिस राज्य के अप्लाई कर रहे हैं उस राज्य का निवासी होना ज़रूरी है, ये भी ध्यान रखना है। और साथ में लोकल लैंग्वेज जो भी मेंशन किया गया है वो आपको आना ज़रूरी है। डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशंस में है कि आपका जो भी फील्ड एक्सपीरियंस होगा यानी इंटेलिजेंस वर्क के अंदर, तभी आपको आईबी में दिया जाएगा, क्योंकि आईबी का मतलब ही होता है इंटेलिजेंस ब्यूरो। ये आपका इंटेलिजेंस कितना आप में है वो भी यहाँ पे चेक होगा। ये डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन है, ये नेसेसरी नहीं है पर ये होना जरूरी है, ऐसा बताया जाता है। अब बात करते हैं एज लिमिट के बारे में, तो मिनिमम आपका अठारह साल और मैक्सिमम पच्चीस साल होना चाहिए पच्चीस नवंबर दो हज़ार बाईस तक में, जिसमें कि सत्ताईस साल से उम्र आपको पार नहीं होना चाहिए। ये अगर मैं बात करता हूँ तो जनरल सिक्योरिटी की बात कर रहे हैं, और वहीं अगर एमटीएस की बात कर रहे हैं तो अठारह से पच्चीस और इसमें सत्ताईस साल तक ज़्यादा नहीं होना चाहिए। यहाँ पे छूट भी मिलेगा आपको, जैसे पाँच साल का एस सी एस टी को, तीन साल का ओबीसी को। अगर कोई कैंडिडेट डिपार्टमेंटल कैंडिडेट है तो उनको चालीस साल तक यहाँ पे उम्र में छूट दिया जाएगा। ये भी यहाँ पे बताया गया अगर वो तीन साल लगातार काम कर चुके होंगे सर्विस के अंदर, आईबी के अंदर ही, तभी उनको चालीस साल का छूट दिया जाएगा। अगर कोई जनरल कैंडिडेट है तो पैंतीस साल उनको एज लिमिट दिया जाएगा। एस सी एस टी को यहाँ पर चालीस साल तक दिया जाएगा। अगर वो वुमेन जुडिशरी सेपरेटेड है, जिनके हस्बैंड नहीं है उनके लिए। अब यहाँ पर देखते हैं और भी इसका इंफॉर्मेशन जो इंपॉर्टेंट होना चाहिए, जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो ये पोस्ट जो है आपका ऑल इंडिया में कहीं भी दिया जा सकता है, इसकी कोई भी जानकारी आपको नहीं पता चलेगी, कहीं भी आपको ये जॉब दिया जा सकता है। तो कैंडिडेट्स को भी यहाँ पे ध्यान रखना कि आपको कहीं भी अप्लाई कर सकते हैं बिना कोई प्रॉब्लम्स के। अब बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो यहाँ पे आपका दो एग्जामिनेशन देखने को मिल रहा है, टायर वन और टायर टू।
अगर टायर वन की बात करते हैं, सभी के लिए कॉमन होगा, जिसमें टोटल सौ क्वेश्चन होंगे, एक घंटा का समय दिया जाएगा, जो कि एग्जामिनेशन ऑनलाइन होंगे, पाँच भाग में देखने को मिलेगा। बीस क्वेश्चन एक पार्ट में होंगे, यानी कि बीस पचास सौ पाँच पार्ट होंगे तो सौ क्वेश्चन भी आपको देखने को मिल जाएंगे और आपको एक घंटा में सॉल्व भी करना है, जिसमें आपका जीके, आपका मैथ, आपका रीजनिंग, इंग्लिश और जनरल साइंस जो होगा वो भी आपको देखने को मिलेगा। साथ में यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग में अलाउ किया गया है पॉइंट टू फाइव मार्क्स, यानी चार क्वेश्चन अगर आप गलती करते हैं तो एक सही वाला आपका क्या होगा, खत्म हो जाएगा। इसी प्रकार से जो बच्चे टायर टू में जाएंगे, यहाँ पे फिर आपका ऑफलाइन एग्जामिनेशन होगा, डिस्क्रिप्टिव होगा, जहाँ पे आपको ट्रांसलेशन करना होगा 500 वर्ड्स का, कोई भी लोकल लैंग्वेज में दिया रहेगा उसको इंग्लिश या अदर लैंग्वेज में कन्वर्ट करने के लिए कहा सकता है। इसी प्रकार से पार्ट ऑफ टायर टू की बात करते हैं, जो सिर्फ सिक्योरिटी असिस्टेंट के लिए होने वाला है, जिसमें कि आपको स्पोकन एबिलिटी यानी बोलने के लिए आपको होगा टायर थ्री का एग्जामिनेशन, और यहाँ पे एमटीएस का दूसरा एग्जाम लेके खत्म हो जाएगा। और लेकिन जो बच्चे नेक्स्ट प्रोसेस में जाएंगे टायर टू के लिए, वो सिर्फ सिक्योरिटी असिस्टेंट टायर थर्ड में जाने वाले हैं, जो कि इंटरव्यू और पर्सनैलिटी टेस्ट होगा, दस मार्क्स के होंगे। वहीं पर टायर टू आपका चालीस मार्क्स के होंगे और एक घंटा का समय आपको दिया जाएगा। तो टोटल एक सौ चालीस क्वेश्चन के एग्जामिनेशन यहाँ पे देखने को मिलेंगे। इसके बाद यहाँ देख पा रहे हैं तो क्वालिफाइंग मार्क्स जो रखा गया है पचास में से बीस रखा गया है टायर टू के अंदर, और सोलह से चालीस में से सोलह रखा गया है टायर टू के अंदर। ये भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। अब ये फॉर्म कब से स्टार्ट होगा, तो ये फॉर्म पाँच नवंबर दो हज़ार बाईस से स्टार्ट होकर पच्चीस नवंबर दो हज़ार बाईस को खत्म हो जाएगा बारह बजे रात में। जहाँ पे एग्जामिनेशन फीस देख पा रहे हैं तो पचास रुपये लगेगा जनरल प्रोसेस के लिए और साढ़े चार सौ रुपये आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे जितने भी कैंडिडेट हैं उनको यहाँ पे रिक्रूटमेंट प्रोसेस का चार्जिंग देना पड़ेगा। साथ में जो बच्चे मेल कैंडिडेट हैं E W S, O B C और जनरल में, उनको एग्जामिनेशन फीस प्लस पचास रुपये यानी कि पाँच सौ रुपये जनरल ओ बी सी को पे करना पड़ेगा और एस सी, एस टी और फीमेल कैंडिडेट को यहाँ पर पचास रुपये खाली पे करना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पर और देखते हैं जो और इम्पोर्टेंट आपके लिए, यहाँ पर और भी कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन <clears throat> देखने को नहीं मिल रहा है। बस यहाँ पे लिखा गया है कि पच्चीस नवंबर दो हज़ार बाईस तक ये फॉर्म आपका कंप्लीट हो जाएगा। और यहाँ पे बताया गया वार्निंग के तौर पर कि देख लीजिएगा कि यहाँ पे कोई फेक वैकेंसी नहीं रहनी चाहिए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट था और ये बहुत, और आशा करता हूँ ये आपको पूरा तरह समझ में आ गया होगा नोटिफिकेशंस के बारे में। मिलेंगे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this.